हेलो दोस्तों, मैं हूं रोशन और आप लोग देख रहे हैं Natural desimurgi। तो आज का वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि गोबर खाद से कैसे 50% तक का फीड कैसे कम कर सकते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं कि मेरा मुर्गी अभी ये गोबर में किस तरह से कीड़े वगैरह खोज रही है, क्योंकि इनमें अनेकों प्रकार के कीड़े मकोड़े होते हैं जिन्हें ये मुर्गियाँ खोज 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 के खाती है, जिससे कि हमारा कुछ हद तक फीड कम हो सकती है। तो आप लोग भी ऐसा कर सकते हैं, अगर आप लोग के पास गोबर वगैरह अवेलेबल हो तो आप लोग गिरा सकते हैं। ये बेसिकली हम ये गोबर अपने खेत में डालने के लिए गिराया हूँ। देख सकते हैं यहाँ मेरे खेत की जुताई हो चुकी है। तो हमने खेत में डालने के लिए गोबर गिरा चुका गिरा दिया हूँ। तो इसमें से बहुत सारे कीड़े पनपते हैं इनमें, क्योंकि चार से पाँच दिन हो गए हैं इन गोबर के, और इसमें अभी कीड़े बहुत सारे बहुत मात्रा में हैं। तो इनको खोज खोज के खाती है। देख सकते हैं किस तरह से इसमें यहाँ पे खोज खोज के खा रही है। यहाँ पे देख सकते हैं ये कड़कनाथ की मुर्गियाँ हैं। और आगे दिखाता हूँ, यहाँ मेरे देसी मुर्गियाँ भी हैं और उधर कड़कनाथ का मुर्गा है और आगे उधर ब्लैक वाली मुर्गी है। तो अगर आप लोग के पास ज़्यादा मात्रा में अगर गोबर नहीं गिरा सकते हैं तो आप लोग कम ही मात्रा में गिरा सकते हैं, थोड़ा थोड़ा बहुत, जिससे कि अगर ज़रूरी नहीं है कि आप लोग गोबर से ही फीड कम कर सकते हैं। ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो कि जिनके पास अवेलेबल हो और नहीं हो तो वो लोग अलग से कोई भी चारा दे सकते हैं। तो बस यही छोटा सा अपडेट दे रहा था कि गोबर से किस प्रकार से 50% तक फीड कम हो सकता है, क्योंकि ये गीला गोबर ज़्यादा हो नहीं होना चाहिए और ज़्यादा सूखा भी नहीं होना चाहिए, बस ठीक भर गीला होना चाहिए और ज़्यादा सूखा होना हो, होगा तो ही इसमें से मुर्गियाँ भी इसमें से फीड निकाल पाएगी, जैसे कीड़े मकोड़े। क्योंकि ज़्यादा गीला में भी ज़्यादा पनपते नहीं हैं, क्योंकि ज़्यादा गीला हो जाने के कारण उसमें कीड़ा कम होते हैं और ज़्यादा सूखे में भी कीड़ा नहीं पनपते हैं, क्योंकि ज़्यादा गीला होने से उसमें पानी पानी हो जाते हैं और ज़्यादा सूखे होने के कारण उसमें कीड़ा नहीं पनप पाते हैं। ठीक, ठीक भर रहता है सूखा और गीला तो उसमें से गर्मी प्राप्त होती है। गर्मी से, क्योंकि गोबर में बहुत गर्मी होती है, अंदर में अगर जब आप लोग पैर डाल के देखोगे तो पता चल जाएगा। तो उससे कीड़ा उसमें पनपते हैं जिसे मुर्गियां खाती है और ये मुर्गियों की सेहत के लिए अच्छा होता है, क्योंकि इससे कोई साइड इफ़ेक्ट या कोई बीमारी वगैरह नहीं होती है। तो I hope ये वीडियो यहीं पे अंत करता हूँ दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना और चैनल पे नहीं है तो SUBSCRIBE कर देना दोस्तों, क्योंकि वीडियो हमारा इस कारण से नहीं आ रहा था क्योंकि मेरा फ़ोन ख़राब हो गया था, तो इस कारण से चार से पाँच दिन तक हमने वीडियो अपलोड आप लोग को नहीं कर पा रहा था। तो अब से डेली अप, अपलोड आप लोग को कुछ कुछ जानकारी देते रहूँगा और आप लोग भी desimurgi से रिलेटेड कोई भी जानकारी या फिर।